Haryana में विधानसभा चुनाव का ऐलान होने के बाद जननायक जनता पार्टी को छठा झटका लगा है। जींद के नरवाना से JJP विधायक रामनिवास सुरजाखेड़ा ने इस्तीफा दे दिया। उन्होंने जजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष AjayChautala को पार्टी छोड़ने और विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता को विधायकी से इस्तीफा भेज दिया। इससे पहले JJP के पांच विधायकों ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। इन विधायकों में उकलाना से विधायक अनूप धानक, टोहाना से विधायक देवेंद्र बबली, शाहबाद से विधायक रामकरण काला, गुहला चीका से विधायक ईश्वर सिंह और बरवाला से विधायक जोगीराम सिहाग शामिल थे। सूत्रों के मुताबिक नारनौंद के विधायक रामकुमार गौतम भी जल्द इस्तीफा दे सकते हैं। अभी रामकुमार गौतम अपने सियासी जोड़ घटाओं को देख रहे हैं। वह अभी तक मन नहीं बना पाए हैं उनको किस तरफ जाना है। वहीं माना जा रहा है कि RamniwasSurjakhera बीजेपी की टिकट पर नरवाना विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे। फिलहाल JJP में अब चार विधायक ही बचे हैं। इसमें उचाना से विधायक दुष्यंत चौटाला, बड्डा से विधायक व उनकी मां नैना चौटाला, जुलाना के विधायक अमरजीत डांडा और नारनौंद से विधायक रामकुमार गौतम शामिल है। चर्चा यह भी है कि गौतम और डांडा भी साथ छोड़ सकते हैं। भले ही दुष्यंत मजबूती से विधानसभा चुनाव लड़ने का दावा करते हो, लेकिन लोकसभा चुनाव के नतीजों को ध्यान में रखना होगा। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सीटों के बंटवारे को लेकर भाजपा व जजपा का गठबंधन टूट गया था। जजपा ने लोकसभा चुनाव लड़ा और मात्र शून्य दशमलव आठ सात प्रतिशत मतों में संतोष करना पड़ा। किसी भी उम्मीदवार को पांच से साढ़े पांच हजार मतों से अधिक मत नहीं मिले। सभी प्रत्याशियों की जमानत जब्त हुई। अब विधानसभा चुनाव सिर पर है और प्रत्याशियों की घोषणा से पहले ही पार्टी में जबरदस्त तरीके से भगदड़ मच गई है।